स्वागत है। आज मैं आपको देने वाला हूँ डायरेक्ट बायर का व्हाट्सएप नंबर, जहाँ पर आप अपने पुराने नोट और सिक्के को बेच सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है और ये व्हाट्सएप नंबर 100% वर्किंग है। जैसा कि अभी आप देखेंगे कि लास्ट सीन टुडे ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट पे, यानी कि ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट पे जो भी मैसेज था उस सभी को रीड किया गया और उस सभी का रिप्लाई इन्होंने दे दिया है। तो अभी जो है इनका व्हाट्सएप फिर से चार बजे ओपन हो जाना चाहिए था, लेकिन कुछ काम होगा इसीलिए अभी इनका जो है ऑनलाइन नहीं दिख रहा है। लेकिन चार बजे शाम को जो है ये ऑनलाइन आ जाते हैं और रात को सात बजे के बाद जो है दस बजे तक ऑनलाइन रहते हैं। तो इस बीच में आप बात कर सकते हैं, आप कभी भी इनको मैसेज कर देंगे तो ये आपको रिप्लाई कर लेगा जब भी ये ऑनलाइन आएंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ अब कौन-कौन से नोट और सिक्के आप यहाँ पर सेल करेंगे और कितनी कीमत आपको मिलेगी। वीडियो को अंत तक देखिएगा। इसी बीच में मैं आपको इसका नंबर भी इनका दे दूँगा जिस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि अभी तक आपने हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद आपको एक बेल का आइकन मिलेगा, उस पर क्लिक करने के बाद ऑल पे क्लिक जरूर कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपको हमारे हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, क्योंकि जो भी मैं आपको सेल करने का तरीका बताता हूँ वो हंड्रेड परसेंट वर्किंग होता है। क्योंकि बहुत सारे आप वीडियो देखेंगे जहाँ पर ऊपर थंबनेल में जो है व्हाट्सएप नंबर दिया होता है, दो दो मोबाइल नंबर दिए होते हैं, लेकिन उसमें से किसी पे भी कॉल नहीं लगेगा क्योंकि वो फेक नंबर होता है और वो नंबर गलत होता है। जब भी आप डायल करेंगे तो आपको बताया जाएगा कि आपके द्वारा डायल किया गया नंबर गलत है, लेकिन हम ऐसा नहीं करते। जो भी आपको नंबर देंगे वो हंड्रेड परसेंट रियल और वर्किंग नंबर है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं दस रुपये वाले मोड़ वाले नोट के बारे में। दस रुपये के जो मोड़ वाले नोट है, इसमें मोड़ की संख्या अलग-अलग है। जैसे कि किसी नोट में आपको एक मोड़ की संख्या दिखेगी, किसी में तीन और किसी में दो मोड़ की संख्या देखने को मिलती है। तो यहाँ पर बात करते हैं किस नोट के लिए आपको कितनी कीमत मिलेगी, ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, कीमत थोड़ा सा वेरी कर सकता है, बायर पे भी डिपेंड करता है और प्लस आपके नोट के कंडीशन पे भी डिपेंड करता है कि आपके नोट किस कंडीशन में है। जो मैं आपको कीमत बता रहा हूँ वो एक मीडियम जो नोट की कंडीशन होती है उसके लिए बता रहा हूँ। अगर आपका नोट अच्छा है तो आपको इसके लिए इससे ज़्यादा कीमत भी मिलेगी, और अगर आपका नोट इससे थोड़ा ज़्यादा गंदा है या कहीं से कट गया है, फट गया है, तो इसके लिए आपको थोड़ी कम कीमत भी मिल सकती है। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ एक मोड़ और दो मोड़ वाले जो नोट है इसके लिए आपको प्रति नोट के हिसाब से दस हज़ार रुपये यहाँ पर मिल सकते हैं। साथ ही अगर आपके पास तीन मोड़ वाले नोट है तो आपको इसके लिए पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पर मिलेंगे। चलिए अब बढ़ते हैं अगले नोट की तरफ। तो अगला जो हमारे सीरीज में नोट है वो है दस रुपये के नौ वाले नोट। जी हाँ, दस रुपये के जो ये बोट वाले नोट है इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा है। जी हाँ, लेकिन इसकी कीमत तभी ज़्यादा होगी जब आपके पास ये नोट एक अच्छे कंडीशन में होगा। देखिए क्या होता है कि कभी कभार लोग जो है कलेक्शन जो भी लोग करते हैं वो एक अच्छा कंडीशन का नोट ढूंढते हैं। इसीलिए जो ट्रेडर है जिसका मैं आपको नंबर दे रहा हूँ, क्योंकि वो एक कंपनी है और ट्रेडिंग कंपनी है जो आपसे खरीदने के बाद दूसरे लोगों को सेल करती है। तो कलेक्शन करने के लिए जो है लोग हमेशा चाहते हैं कि उनके पास जो नोट का कंडीशन हो वो अच्छा हो ताकि एल्बम में लगाया जा सके।
तो ये ज़रूरी नहीं कि आपका नोट जो है बिल्कुल भी गंदा नहीं होना चाहिए, लेकिन हाँ अगर ज़्यादा फटा हुआ है तो वो नोट आपके नहीं बिकेंगे, ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है दस रुपये वाले जो अगर आपके पास नौ वाले नोट है तो उसके लिए आपको एक नॉर्मल नोट की कीमत जो है पाँच से दस हज़ार रुपये है। लेकिन अगर आपके नोट में फैंसी नंबर है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें फैंसी नंबर नहीं है, लेकिन अगर आपके पास सात सौ छियासी वाले नोट या ट्रिपल नाइन वाले नोट है तो उसके लिए आपको कीमत ज़्यादा मिलेगी। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं जो बीस रुपये के कोणार्क व्हील वाले नोट है। जी हाँ, कोणार्क चक्र वाले नोट काफ़ी ज़्यादा कीमती है, क्योंकि अभी आपको पता होगा कि बीस रुपये के नए नोट जारी कर दिए गए हैं और बीस रुपये का जो इससे पहले जो नोट चलाए जाते थे, हालांकि ये वाले जो नोट है इसको भी बंद कर दिया गया है। तो और ये जो कोणार्क व्हील वाले नोट है ये इस बीस रुपये के नोट से पहले चलाए जाते थे और इस पे जो है ये अशोक स्तंभ सीरीज वाले नोट थे, इस पे गांधी जी की फ़ोटो नहीं लगी थी, यानी कि तब जब ये नोट प्रिंट हुआ था उस समय गांधी जी की फ़ोटो किसी भी नोट पे नहीं लगती थी। और अगर हाँ एक बीस रुपये का मैं आपको ये भी नोट दिखा देता हूँ, हालांकि ये नोट जो है बहुत कम लोगों के पास है, लेकिन अगर आपके पास ये नोट अभी भी मौजूद है तो आपको एक नोट के लिए यहाँ पर पचास हज़ार रुपये दिए जाएंगे। जी हाँ, बीस रुपये के ये वाले जो नोट आप देख रहे हैं, ये अगर आपके पास एक नोट मौजूद है तो आपको इसके लिए पचास हज़ार और अगर आपके पास दो नोट है तो आपको एक लाख रुपए मिल सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं वन रुपीज़ बिग कॉइन की। जी हाँ, वन रुपीज़ का जो दस ग्राम वाला सिक्का है उसकी कीमत भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपको मिलने वाली है। तो दस ग्राम वाले सिक्के की कीमत आपको प्रति सिक्के के हिसाब से तीन हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन अगर आपके पास पाँच या दस सिक्के हैं तो सिंपली आपको पंद्रह से तीस हज़ार रुपये ईजिली आपको मिल जाएगा। और ऐसे सिक्के को कलेक्ट करना तो उतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, क्योंकि अभी बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि ये सिक्का इतना ज़्यादा कीमती है। तो अगर आप किसी दुकानदार के पास जाएंगे या अगर आपके पास खुद का दुकान है तो ऐसे सिक्के आपके पास भी ज़रूर आते होंगे। तो उसके बाद जो हमारे पास आता है जो कि बायर की तरफ से काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, वो है पाँच रुपये के ट्रैक्टर वाले नोट। अब यहाँ पर पाँच रुपये के ट्रैक्टर वाले नोट दो सीरीज़ में जारी किए गए थे, गांधी सीरीज़ और अशोक स्तंभ सीरीज़। तो यहाँ पर अगर आपके पास अशोक स्तंभ सीरीज़ वाले नोट है तो आपको प्रति नोट के हिसाब से दस हज़ार रुपये मिलेंगे और दस हज़ार रुपये जो है आपको इंस्टेंटली मिल जाएगा। जैसे ही आप पैसे आपसे लेंगे और आपको पैसे जो है दस हज़ार रुपये दे दिया जाएगा। जैसे ही आप नोट देते हैं बायर को वैसे ही आपको दस हज़ार रुपये दे दिया जाएगा। देखिए यहाँ पर जो अगर आपके पास ये वाले नोट है तो आपको एक नॉर्मल नोट की कीमत पाँच हज़ार रुपये मिलेगी, लेकिन अगर आपके इस नोट में नंबर यूनिक हुआ, अगर आपका नंबर यूनिक हुआ तो आपको इसके लिए लाखों रुपए भी मिल सकते हैं। जैसे कि अभी आप इस नोट को देखेंगे तो इसका नंबर बिल्कुल भी यूनिक नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है nine three eight one nine five, तो ये एक यूनिक नंबर नहीं होता है। लेकिन हाँ, अगर यहाँ पर सात सौ छियासी होता है या ट्रिपल नाइन ट्रिपल फाइव या ट्रिपल टू होता है तो ये सब फैंसी नंबर हो जाते हैं और उसके लिए आपको काफ़ी अच्छी खासी कीमत जो है बायर देने के लिए तैयार हो जाते हैं। यहाँ पर गवर्नर का भी सिग्नेचर होता है जो कि बिमल जालान का आप देख सकते हैं। एक चीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि कमेंट आप लोग ज़रूर कीजिएगा। मैं आप बायर का नंबर तो आपको दे ही रहा हूँ, लेकिन कमेंट में आप लोग हमें ज़रूर बताइए कि आपके पास कौन से नोट या सिक्के हैं जिसे आप सेल करना चाहते हैं, ताकि मैं बायर को बोल सकूं कि आपको जो है इतने लोगों ने मैसेज किया था और उन लोगों के पास ये सब नोट थे जिसको सेल करना चाहते थे वो लोग, और आपने कितने लोगों का नोट या सिक्का ख़रीदा है। तो इसीलिए आप लोग कमेंट हमें ज़रूर कीजिएगा और कमेंट थोड़ा डिटेल में कीजिएगा। डिटेल में कमेंट इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि देखिए, अगर आपके पास मान लीजिए पाँच नोट या सिक्के हैं जो आप सेल करना चाहते हैं, रेयर सिक्के हैं, तो उसके बारे में अगर आप कमेंट में लिखते हैं तो हमें पता चलता है और मैं उस हिसाब से आपके लिए बायर भी ढूंढता हूँ कि कोई ऐसा बायर मिलता है जो वो नोट, जो पार्टिकुलर नोट का कमेंट आपने किया है वो नोट ख़रीदने वाले होते हैं, ठीक है। तो मैं उनसे कंटेक्ट करता हूँ और फिर मैं आप लोगों तक वीडियो लेकर आता हूँ। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले नोट की तरफ, लेकिन उससे पहले मैं आपको बायर का व्हाट्सएप नंबर दिखा देता हूँ। तो चलिए मैं आपको बायर का Contact number जो है व्हाट्सएप नंबर दे ही देता हूँ। उसके बाद मैं आपको और भी नोट और सिक्के के बारे में बताऊँगा जिसको आप लोग ज़रूर देखिएगा आगे वीडियो में, ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए। और अगर आपके पास जो मैं आगे बता रहा हूँ ऐसा कोई सिक्का होगा तो भी आप वहाँ पे सेल कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मैं आपको लाइव सब कुछ दे रहा हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो कि आपने दूसरे नंबर पे मैसेज किया था और मुझे दूसरा नंबर दे दिया जिस पे कॉल नहीं लग रहा है या मैसेज नहीं जा रहा है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मैं आपको नंबर दिखा देता हूँ। यहाँ पर से आप नंबर नोट कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये नंबर है, इस पर आप कॉल भी कर सकते हैं। लेकिन कॉल करने में प्रॉब्लम क्या है कि आपको कई बार बिजी बताएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कॉल आते हैं। अगर आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके छोड़ देते हैं तो इससे क्या होगा कि व्हाट्सएप पे सभी का मैसेज डिलीवर्ड हो जाता है, चाहे दस लोग एक ही बार में क्यों ना करें। तो इसलिए मैंने आपको बताया व्हाट्सएप पे कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप नंबर नोट कर लीजिए eight two nine two five one one five eight nine. चलिए अब मैं आपको आगे बढ़ते हैं और दूसरे नोट के बारे में बताते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ old coin के बारे में। Old coin जो कि काफ़ी पहले जारी किए गए थे, जैसे कि अगर आप इस सिक्के को देखेंगे तो ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जारी किया गया था, जो कि अठारह सौ अंठावन में जारी किया गया था। तो ऐसे सिक्के की कीमत काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे सिक्के आपको तीन से चार लाख रुपए आसानी से दिला सकते हैं, क्योंकि ये जो सिक्के हैं ये विदेशी लोग जो जिनके पास काफ़ी ज़्यादा पैसे होते हैं वो लोग ऐसे सिक्के को ख़रीदते हैं। या ईस्ट इंडिया कंपनी, आपको पता है कि अंग्रेज़ लोग कितने ज़्यादा अमीर थे, भारत से पैसे लूट कर ले गए, तो उन्हीं पैसों से ये लोग ऐसे सिक्के भी खरीदते हैं, क्योंकि उन लोगों का शौक़ होता है किसी के जो है पूर्वज या जो किसी के दादा दादी जो है ईस्ट इंडिया कंपनी में काम करते थे, तो उनके बच्चे जो है ऐसे सिक्के ज़्यादा कलेक्ट करते हैं। तो इसीलिए ऐसे सिक्कों की डिमांड काफ़ी ज़्यादा हो जाती है जो ब्रिटिश इंडिया से रिलेटेड कॉइन है, चाहे वो वन क्वार्टर आना हो, चाहे जॉर्ज किंग जॉर्ज पंचम वाले सिक्के हो या क्वीन विक्टोरिया, जितने भी ब्रिटिशर्स वाले कॉइन है उसकी कीमत आपको काफ़ी ज़्यादा, ये बायर जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ ये भी आपको काफ़ी अच्छी कीमत दे देंगे। अगर आपके पास मुग़ल काल वाला सिक्का है।
तो अगर आपके पास मुगल काल वाला सिक्का है तो इसकी भी आपको बहुत ज़्यादा कीमत लाखों में मिलेगी। जी हाँ, क्यों? क्योंकि जो मुगल काल वाले सिक्के होते हैं इसके कलेक्टर लोग जो है, जो अरेबियन कंट्री है जहाँ पे मुस्लिम लोग ज़्यादा होते हैं, वहाँ के लोग ऐसे सिक्के को कलेक्ट करते हैं। और आपको पता ही है कि जो सऊदी अरब, कुवैत, यहाँ पे कितना ज़्यादा पैसा है, क्योंकि वहाँ पे नॉर्मल काम करने के लोग के लिए भी लोगों को पचास हज़ार रुपये की वेतन दी जाती है, तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पैसा है लोगों के पास, तो ऐसे सिक्के भी कलेक्ट करते हैं। तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट Coin की ओर। उसके बाद बात कर लेते हैं माता वैष्णो देवी वाले Coin के बारे में। माता वैष्णो देवी वाले Coin की डिमांड अभी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपको पता है कि धनतेरस नज़दीक है और धनतेरस में ऐसे सिक्के की डिमांड काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। चाहे वो एक नॉर्मल बायर जो कि एक छोटे से स्टॉल लगाते हैं, वो लोग भी आपको इसके लिए काफ़ी ज़्यादा कीमत देने को तैयार हैं। तो यहाँ पर अगर आपके पास पाँच रुपये वाले सिक्के हैं तो इसके लिए आपको पाँच हज़ार रुपये और दस रुपये वाले सिक्कों के लिए पंद्रह हज़ार रुपये, और अगर आपके पास पच्चीस रुपये वाले सिक्के हैं तो यहाँ पर आपको पच्चीस रुपये वाले सिक्के के लिए यहाँ पर डायरेक्टली तीन लाख रुपए जो है यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट Coin आता है वो है दो रुपये के नेशनल इंटीग्रेशन वाले Coin. लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि पहले ही कि दो रुपये के नेशनल इंटीग्रेशन वाले सभी Coin रेयर नहीं है। जी हाँ, अगर आपके पास दो हज़ार चार वाला सिक्का है, दो हज़ार चार जिस पे यहाँ पर आप देख सकते हैं Coin के बैक साइड में यहाँ पर मिंटिंग ईयर दी होती है, तो आपके पास जो सिक्के है उसकी मिंटिंग ईयर क्या है, ये चीज़ें कमेंट में हमें बताइएगा। तो यहाँ पर उन्नीस सौ निन्यानवे और दो हज़ार चार वाला अगर आपके पास सिक्का है तो आपको प्रति सिक्के के हिसाब से छः हज़ार रुपये मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके पास किसी दूसरे ईयर के सिक्के है तो उसकी उतनी ज़्यादा कीमत नहीं मिलेगी। लेकिन फिर भी आप हमें कमेंट करके बताइएगा, क्या पता कोई ऐसा ईयर का सिक्का जो आपके पास हो और वो ईयर का सिक्का रेयर हो, तो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप उसको सेल कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारे सीरीज़ में अगला नोट आता है वो है एक रुपये के ऐसे नोट। जी हाँ, ये भारत सरकार के द्वारा जारी किया जाता है, क्योंकि आपको बा, बाकी जो नोट होती है उस पर आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन आपको इस नोट पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा हुआ मिलता है। तो ये नोट काफ़ी अलग है बाकी नोटों से। हालांकि अब एक रुपये के नोट जारी नहीं किए जाते, क्योंकि एक रुपये के नोट को जो है प्रिंट करने में काफ़ी ज़्यादा खर्च हो जाता था और अब तो एक रुपये की कोई ख़ास वैल्यू भी नहीं रही है, तो इसीलिए एक रुपये के नोट अब जारी नहीं किए जाते और ये नोट काफ़ी ज़्यादा रेयर हो चुके हैं। यहाँ पर अगर आपके पास मोंटेक सिंह अहलूवालिया वाले नोट है तो प्रति नोट के हिसाब से आपको तीस हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन अगर आपके पास मनमोहन सिंह या किसी और वित्त सचिव के सिग्नेचर वाले नोट है तो आपको उसके लिए पच्चीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार के बीच में रुपए मिल सकते हैं। तो कमेंट में हमें बताइएगा कि आपके पास कौन से नोट थे। उसके बाद आता है पाँच रुपये के हिरन वाला नोट। जी हाँ, पाँच रुपये के अगर आपके पास हिरन वाले नोट है तो आपको इस नोट के लिए दस हज़ार रुपये एक नोट के लिए मिलेगी, लेकिन अगर आपके पास बंडल है पूरे तो आपको यहाँ पर लाखों रुपए मिल सकते हैं। तो पाँच रुपये के हिरन वाले नोट में आपको तीन हिरन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर अलग अलग भाषाओं में पाँच रुपये लिखा गया, साथ ही यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का लोगो लगाया गया है।
तो आज के इस वीडियो में इतना ही था। मैं आप लोगों से उम्मीद ये करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद जरूर आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लीजिएगा। और अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं, अपने नोट और सिक्के की फ़ोटो हमें भेजना चाहते हैं, तो आप हमसे फेसबुक पेज पे मैसेज करके भेज सकते हैं। और हाँ, अगर आप डायरेक्ट वीडियो को स्किप करके लास्ट में आ गए कि लास्ट में व्हाट्सएप नंबर दिया जाएगा, तो मैंने व्हाट्सएप नंबर वीडियो में दे दिया है, बीच में ही मैंने दे दिया है, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा तो आपको व्हाट्सएप नंबर भी मिल जाएगा और बहुत सारी जानकारी भी मिल जाएगी। ऐसा नहीं है कि मैंने व्हाट्सएप नंबर नहीं दिया है, मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया ज़रूर है। आप जाइए वीडियो को पूरा देखिए शुरू से लेकर एंड तक और आपको व्हाट्सएप नंबर ज़रूर मिल जाएगा। साथ ही कमेंट ज़रूर कीजिएगा।